Hello viewers, welcome back on my YouTube channel blissedu learning by nisha. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं Microeconomics के ऐसे 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में हर बार पूछे जाते हैं, चाहे आप KVS, NVS, DSSSB, UGC NET, UP PGT, assistant professor या कोई और स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल एंड यूजफुल होने वाला है। इस वीडियो में हम इन 10 क्वेश्चन को डिटेल में डिस्कस करेंगे, साथ ही समझेंगे कि क्वेश्चन में से क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, अपने सही आंसर को कैसे मार्क करना है ताकि आपकी तैयारी बहुत अच्छे से हो सके। और आप जैसा कि सभी जानते हैं, KVS के एग्जाम में Microeconomics पेपर की वेटेज बहुत ज़्यादा है। ऑलमोस्ट 30 से 35% क्वेश्चन सिर्फ माइक्रो सेक्शन से पूछे जा रहे हैं। तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 में आपसे पूछता है कि इनमें से किसका रिलेशन जो है वो एंजल कर्व से है, यानी कौन है जो एंजल कर्व से रिलेटेड है, किसका संबंध एंजल कर्व से है। तो एंजल कर्व का जो रिलेशन होता है वो किसके साथ होता है, वो होता है इनकम कंजप्शन कर्व के साथ। बेसिकली हम समझेंगे कि एंजल कर्व होता क्या है। एंजल कर्व बेसिकली कर्व है जो अलग अलग पॉइंट्स को ज्वाइन करने पर बनता है। कौन से पॉइंट्स को ज्वाइन करने पर बनता है? जब एंजल कर्व बनाया जाता है तो यहाँ पर वाई एक्सिस पे आती है आपकी इनकम और एक्स एक्सिस पे आता है आपका कंजप्शन या फिर डिमांड या फिर क्वांटिटी। ठीक है, तो एंजल कर्व बताता है कि अलग अलग इनकम लेवल पर कंज्यूमर जो अलग अलग क्वांटिटी को खरीद रहा है, basically different different level of income पे जो कंज्यूमर अलग अलग क्वांटिटी डिमांड कर रहा है, उन सभी पॉइंट्स को ज्वाइन करने पे जो आपको मिलता है वो कहलाता है एंजल कर्व। तो angel curve basically locus of all points है, जो कैसे बनता है, different different level of income पे जो डिफरेंट क्वांटिटी डिमांड की जाती है। ठीक है, तो आप देख रहे हैं इसका रिलेशन किसके साथ हो गया, इनकम और कंजप्शन के साथ हो गया। तो बेसिकली जब इनकम कंजप्शन कर्व बनाया जाता है उसी कर्व से जो है ये एंजल कर्व भी ड्रॉ होता है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो जो एंजल कर्व का डेरिवेशन होता है या जो एंजल कर्व डिराइव होता है वो किससे डिराइव होता है, इनकम कंजप्शन कर्व से। बट डिपेंड करता है कि यहाँ पर एंजल कर्व कैसा है। एंजल कर्व पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव होता है। एग्जाम में कई बार आपसे पूछ लिया जाता है, जैसे यहाँ पर आपका इनकम आ गया और आप यहाँ पे आपकी क्वांटिटी आ गई। तो जब एंजल कर्व जो है वो पॉजिटिवली स्लोप्ड बनता है, इसका मतलब है यहाँ पर गुड कौन सा हो गया, नॉर्मल गुड हो गया। ठीक है, क्योंकि नॉर्मल गुड में क्या होता है, जैसे जैसे कंज्यूमर की इनकम बढ़ती है वैसे वैसे उसकी डिमांड बढ़ जाती है और इनकम कम होती है तो डिमांड भी यहाँ पर कम हो जाती है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि एंजल कर्व पॉजिटिवली स्लोप्ड है तो यहाँ पर कंज्यूमर कौन सा गुड खरीद रहा है, कंज्यूमर यहाँ पर नॉर्मल गुड खरीद रहा है। बट अगर एंजल कर्व नेगेटिवली स्लोप्ड है, इसका मतलब है कि कंज्यूमर यहाँ पर इंफीरियर गुड खरीद रहा है। ठीक है, इसके अलावा एक क्वेश्चन कई बार पहले भी पूछा गया, यहाँ से आपको इस तरीके से कर्व बना के दे देगा, ये एंजल कर्व है, और बोलेगा कि बताओ यहाँ से यहाँ पर कौन सा कर्व, यानी इतने पोर्शन में जो है वो एंजल कर्व कैसा है। तो यहाँ से यहाँ तक आप देख रहे हैं एंजल कर्व क्या है, पॉजिटिवली स्लोप्ड है। क्वेश्चन आ जाता है कि जब एंजल कर्व यहाँ पे पॉजिटिवली स्लोप्ड है तो कंज्यूमर कौन सा गुड खरीद रहा है, तो कंज्यूमर यहाँ पे नॉर्मल गुड खरीद रहा है। यहाँ से यहाँ में आप देख रहे हैं कि जो एंजल कर्व है वो बैकवर्ड स्लोपिंग आता जा रहा है, वो पीछे की तरफ आ रहा है, तो यानी यहाँ पर एंजल कर्व जो है वो नेगेटिवली स्लोप्ड जा रहा है।
तो यहाँ पर जो कंज्यूमर गुड खरीद रहा है वो कौन सा गुड खरीद रहा है, इन्फीरियर गुड खरीद रहा है। तो इतने रेलिवेंट क्वेश्चन आपसे यहाँ पे पूछे जाते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टू। क्वेश्चन नंबर टू में कहता है कि इन्फीरियर गुड के केस में इनकम इफेक्ट और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट कैसे काम करते हैं। तो सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि इन्फीरियर गुड क्या होता है। हमने पढ़ा ना, इन्फीरियर गुड ऐसे होते हैं जिनका इनकम के साथ नेगेटिव रिलेशनशिप होता है। बेसिकली जब इनकम आपकी बढ़ती है तो लोग ऐसे गुड का कंजप्शन क्या करते हैं, अगर इनकम बढ़ेगी तो लोग इसका कंजप्शन कम कर देंगे, और अगर इनकम आपकी कम होगी तो आप इस गुड का कंजप्शन बढ़ा देते हो। तो बेसिकली इन्फीरियर गुड वो गुड होते हैं जहाँ पर इनकम और डिमांड में नेगेटिव और अपोजिट रिलेशनशिप होता है। तो अब कहता है कि इन्फीरियर गुड के केस में इनकम इफेक्ट और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट कैसे काम करेंगे। तो देखिए समझते हैं सबसे पहले अगर मैं इनकम इफेक्ट की बात करूँ तो आपको सीधा सीधा देखते समझ आ रहा होगा इनकम इफेक्ट यहाँ पर नेगेटिव है। क्यों? क्योंकि जब इनकम बढ़ रही है तो हम डिमांड क्या कर रहे हैं, कम कर रहे हैं, और जब इनकम कम हो रही है तो हम डिमांड क्या कर रहे हैं, ज़्यादा कर रहे हैं। तो इन्फीरियर गुड के केस में जो इनकम इफेक्ट होगा यहाँ पर क्या है, नेगेटिव है। लेकिन अगर हम बात करें सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट की, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट मीन्स कि जिसको एक दूसरे की जगह पर यूज़ किया जा सकता है। अब हम बात करते हैं कि इन्फीरियर गुड के केस में सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट कैसे होता है। तो देखिए जब इस गुड का यानी जब इन्फीरियर गुड्स के प्राइस बढ़ते हैं तो लोग इनके कंजप्शन को क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। यानी जब ये गुड महंगे होते हैं तो लोग इसका कंजप्शन क्यों कम कर देते हैं, क्योंकि इनके सब्स्टिट्यूशंस अवेलेबल है, यानी उनके पास दूसरे चीपर ऑप्शन अवेलेबल है, इसलिए वो उस गुड को छोड़ के दूसरे गुड पर चले जाते हैं। तो इस गुड के केस में जो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट होगा यहाँ पर क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो एक चीज़ आपको समझ आई होगी कि इन्फीरियर गुड के केस में जो इनकम इफेक्ट है वो नेगेटिव है, जबकि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट यहाँ पर क्या रहेगा, पॉजिटिव। तो ऐसे में आप देखेंगे कि इस गुड के केस में, इन्फीरियर गुड के केस में जो इनकम इफेक्ट है वो नेगेटिव है, जबकि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या है, पॉजिटिव है। अब क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा ज़रा। ऑप्शन नंबर वन में कहता है कि इनकम इफेक्ट सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से ज़्यादा होगा, नहीं। आपको ध्यान रखना है कि जो इन्फीरियर गुड होते हैं उनका इनकम इफेक्ट नेगेटिव होता है, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट पॉजिटिव होता है, और जो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट होता है वो हमेशा इनकम इफेक्ट से क्या होता है, ज़्यादा होता है। It is very very important question. Inferior good के केस में substitution effect inferior income effect से क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो ऑप्शन वन में कहता है कि इनकम इफेक्ट सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट को आउटवेग करेगा, ज़्यादा हो जाएगा, नहीं। दूसरा कहता है इनकम इफेक्ट सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से अपोजिट काम करेगा, बिल्कुल बोल सकते हैं क्योंकि एक इनकम इफेक्ट नेगेटिव और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या है, पॉजिटिव है। तीसरा कहता है इनकम इफेक्ट मूव करेगा जबकि सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट कांस्टेंट रहेगा, नहीं, वो भी मूव करेगा, तो ये तो गलत हो गया। चौथा कहता है क्वांटिटी डिमांड प्राइस के साथ पॉजिटिवली रिएक्ट करेगी और इनकम इफेक्ट जो है वो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से वीकर हो जाएगा। ये तो ठीक है कि इनकम इफेक्ट जो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से वीकर होगा, लेकिन क्वांटिटी डिमांड का जो प्राइस के साथ यहाँ पे पॉजिटिव रिलेशन नहीं होगा, नेगेटिव रिलेशन होगा, तो ये वाला ऑप्शन भी क्या होगा, गलत हो गया। तो करेक्ट आंसर क्या बच्चों, ऑप्शन नंबर टू।
ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है इंफीरियर गुड के केस में जो है आपका सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट क्या होगा, पॉजिटिव होगा, आपका इनकम इफेक्ट क्या होगा, नेगेटिव होगा, और पॉजिटिव सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट जो है वो नेगेटिव इनकम इफेक्ट से क्या होगा, ज़्यादा। कई बार क्वेश्चन आता है गिफिन गुड्स से रिलेटेड, जो गिफिन गुड्स होते हैं ना, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि गिफिन गुड्स में क्या होता है, तो गिफिन गुड के केस में इनकम इफेक्ट जो होता है वो सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट से ज़्यादा होता है, इसका अपोजिट काम करता है। कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन आया है। ठीक है, बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number three. Question number three में कहता है डिक्रीज इन डिमांड का मतलब क्या है। तो यहाँ पर ये कंफ्यूज मत हो जाना कि डिमांड कम हो रही है यानी क्यों, क्योंकि प्राइस बढ़ रहा है। No, the word is decrease in demand. तो जब भी आपको वर्ड दिखे डिक्रीज इन डिमांड या इंक्रीज इन डिमांड, इसका मतलब है वो किसकी बात कर रहा है, यहाँ पर शिफ्ट की बात कर रहा है। बच्चे कई बार गड़बड़ करके आ जाते हैं और ऑप्शन में आपको प्राइस भी दे देता है। ठीक है, तो डिक्रीज इन डिमांड का मतलब है यहाँ पर किसकी बात हो रही है, शिफ्ट की बात हो रही है। अब डिमांड कर्व में शिफ्ट कब होता है, देखिए जब यहाँ पर हम क्वांटिटी रखते हैं और यहाँ पर हम प्राइस रखते हैं, यहाँ पर हमने इस तरीके से डिमांड बना दिया है। अब डिक्रीज इन डिमांड का मतलब, अब डिक्रीज इन डिमांड का मतलब क्या है कि यहाँ पर डिमांड क्या हो रही है, इधर जा रही है। बेसिकली डिक्रीज इन डिमांड का मतलब है कि डिमांड कर्व शिफ्ट कर रहा है, और डिमांड कर्व शिफ्ट क्यों कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर प्राइस क्या है, कांस्टेंट है। तो बेसिकली डिक्रीज इन डिमांड का मतलब क्या है, जब इसी कांस्टेंट प्राइस पर आपकी डिमांड क्या होती है, पहले से कम होने लग जाती है। तो डिक्रीज इन डिमांड और इंक्रीज इन डिमांड का कॉन्सेप्ट एप्लीकेबल होता है जब प्राइस कांस्टेंट होते हैं, और जो चेंज किसकी वजह से होता है, चेंज होता है ड्यू टू अदर फैक्टर्स की वजह से, यानी आपका टेस्ट एंड प्रेफरेंस चेंज हो गया, फैशन चेंज हो गया, प्राइस ऑफ रिलेटेड गुड्स में चेंज आ गया। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, लेकिन अगर कई बार पूछ लेता है, अगर वर्ड लिखा हुआ है इंक्रीज इन क्वांटिटी डिमांड और वर्ड लिखा हुआ है डिक्रीज इन क्वांटिटी डिमांड, इसका मतलब है कि वो बात कर रहा है मूवमेंट की, movement along the demand curve, यानी इस तरीके से डिमांड करके। इसका मतलब है कि जो भी चेंज होगा वो सिर्फ और सिर्फ इसी डिमांड कर्व में चेंज होगा, डिमांड कर्व बदलेगा नहीं, यानी सेम डिमांड कर्व पे मूवमेंट होगी, या तो अपवर्ड मूवमेंट होगी या तो डाउनवर्ड मूवमेंट होगी। तो ये दो वर्ड अपने याद रखने हैं। जब इंक्रीज इन डिमांड और डिक्रीज इन डिमांड की बात करेगा, इसका मतलब वो बात कर रहा है वहाँ पर शिफ्ट की, और शिफ्ट किसकी वजह से होता है, due to other factors. Price क्या होता है, कांस्टेंट। लेकिन इंक्रीज इन क्वांटिटी डिमांड और डिक्रीज इन क्वांटिटी डिमांड की बात करें, इसका मतलब बात किसकी करें, मूवमेंट की, और मूवमेंट किसमें होता है, सेम डिमांड कर्व में। और मूवमेंट किसकी वजह से हो रही है, आप देख रहे हो प्राइस की वजह से हो रही है। प्राइस या तो अप होगा या तो प्राइस डाउन होगा। अब इस क्वेश्चन में देखते हैं, इस क्वेश्चन में कहता है डिक्रीज इन डिमांड का मतलब क्या है, fall in demand due to rise in price. तो मैंने आपको बोला पहली बात तो डिक्रीज इन डिमांड में शिफ्ट, और शिफ्ट के केस में प्राइस कांस्टेंट होता है, तो प्राइस तो बढ़ ही नहीं सकता, तो ये वाला ऑप्शन क्या होगा, कट गया। ऑप्शन बी कहता है more demand at same price, price तो सेम रहेगा लेकिन डिमांड क्या होगी, कम, तो ये वाला ऑप्शन भी कट गया।
ऑप्शन सी कहता है less demand at same price, ये ऐसी वाली बात बिल्कुल ठीक है कि आप सेम प्राइस पर कम डिमांड करोगे। और चौथा कहता है rise in demand due to fall in price, तो ये वाला तो हो ही नहीं सकता क्योंकि मूवमेंट का केस है। उस केस अगर वर्ड लिखता ना डिक्रीज इन क्वांटिटी डिमांड, ठीक है, तब उस केस में हो जाता है कि प्राइस बढ़ने की वजह से क्वांटिटी जो डिमांड है वो क्या हो गई, कम होगी, तब वो ठीक होगा। तो ये वाला ऑप्शन भी क्या हो गया, कट गया। तो ऐसे बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और आप ये गलती करके आते हैं, इसको आपने अच्छे से करना है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number four. Question number four में कहता है डिमांड कर्व, उसकी शेप कैसी है, उसकी शेप है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ऐसी शेप है। तो कहता है जब डिमांड कर्व की शेप रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होती है तो उस केस पे पॉइंट इलास्टिसिटी कैसी होती है। तो आपको ध्यान रखना है जब भी demand curve rectangular hyperbola shape में होगा उसकी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हमेशा क्या होगी, वन होगी। वन का मतलब है यूनिटरी इलास्टिक डिमांड होगी। और ये भी याद रखना कि जब डिमांड कर्व रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है तो इलास्टिसिटी वन होती है और पूरे डिमांड कर्व पे जो इलास्टिसिटी क्या होती है, वन होती है, ठीक है। यानी अलोंग the demand curve जो इलास्टिसिटी होती है वो यूनिटरी होती है, यानी ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया, करेक्ट हो गया। अब देखो कई बार पूछ लेता है कि जब डिमांड परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड है तो कर्व कैसे बनेगा। तो देखिए जब परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड होता है तो कर्व बनता है वर्टिकल और इसकी इलास्टिसिटी हो जाती है जीरो। लेकिन अगर डिमांड परफेक्टली इलास्टिक है तब कैसे बनता है, ये हॉरिजॉन्टल पैरेलल टू एक्सिस और इलास्टिसिटी क्या हो जाती है, इन्फिनिटी हो जाती है। अगर डिमांड रिलेटिवली इलास्टिक है तो ये कैसे बन जाएगा, फ्लैटर, इलास्टिसिटी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक से ज़्यादा। अगर डिमांड कर्व जो है वो रिलेटिवली इनइलास्टिक है तो ये थोड़ा सा स्टीप बन जाएगा और इलास्टिसिटी क्या होगी, एक से कम होगी, ठीक है। तो इतने आपने याद रखने हैं, इनके पांच टाइप्स है, इसको ध्यान रखना है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन तक, question number five. Question number five में कहता है कि ऐसी कॉस्ट जो फर्म करती है और उस कॉस्ट को रिकवर नहीं किया जा सकता, यानी ऐसे खर्चे जिसको फर्म करती है और उस खर्चों को आप रिकवर नहीं कर सकते हो, तो वो कॉस्ट क्या कहलाती है, वो कॉस्ट कहलाती है संक कॉस्ट। नाम से पता लग रहा है ऐसा पैसा जो आपने लगाया था, फर्म ने लगाया था और वो पैसा फर्म का डूब गया, उस फर्म को वापस नहीं आएगा, तो वो कॉस्ट कहलाएगी आपकी संक कॉस्ट, ठीक है। संक कॉस्ट मीन जैसे फर्म जो है वो मार्केटिंग पे खर्च करते हैं, रिसर्च पे खर्च करती है, या कोई नया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया, या फिर जो वर्कर्स काम करते हैं उनको सैलरी देना, या फिर उनको बेनिफिट्स जैसे हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड करना, रिटायरमेंट फंड प्रोवाइड करना, कॉन्ट्रीब्यूशंस हो गया, तो ये सारे पैसे जो फर्म पे तो कर देती है बट ये रिकवर नहीं किए जा सकते। इसके अलावा कई बार क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है कि वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है, तो वेरिएबल कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो आउटपुट के चेंज होने से क्या होती है, चेंज होती है। पूछ लेता है कि जो वेरिएबल कॉस्ट का कर्व होता है वो कैसे बनता है, तो ऑब्वियसली वेरिएबल कॉस्ट में जो खर्चे आप रॉ मटेरियल पे या लेबर पे करते हैं, तो वेरिएबल कॉस्ट यानी टोटल वेरिएबल कॉस्ट का कर्व कैसे बनता है, क्वेश्चन आ जाता है कई बार, it is inverted U shaped, और ये आउटपुट पर डिपेंड करता है इसलिए ये चेंज होता रहता है, ठीक है। जबकि दूसरी कॉस्ट यहाँ पर है marginal cost. Marginal cost curve कैसे बनता है, ये बनता है यू शेप्ड। क्यों यू शेप्ड बनता है, क्वेश्चन आ जाता है because of law variable proportion. इसके अलावा एक क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि मार्जिनल कॉस्ट में सिर्फ और सिर्फ कौन सी कॉस्ट इंक्लूड होती है, तो इंपॉर्टेंट है ध्यान रखिए, मार्जिनल कॉस्ट में सिर्फ और सिर्फ टोटल वेरिएबल कॉस्ट इंक्लूड होती है।
अब जानते हैं मार्जिनल कॉस्ट का फॉर्मूला क्या होता है। मार्जिनल कॉस्ट का फॉर्मूला होता है total cost N minus total cost N minus one unit. और अब जाते हैं टोटल कॉस्ट में दोनों कॉस्ट आते हैं, total variable cost of N unit, total fix cost of N unit. इसी तरीके से total cost of N minus one unit में भी क्या क्या आ जाएगा, total variable cost of N minus one unit plus total variable cost of total fix cost of N minus one unit. तो जब आप इस माइनस को ओपन करोगे तो पूरा माइनस हो जाएगा। तो आप जानते हैं टोटल फिक्स कॉस्ट क्या होती है, वो कॉस्ट जो हमेशा सेम रहती है। तो टोटल फिक्स कॉस्ट चाहे एन यूनिट का हो चाहे वो एन माइनस वन यूनिट का हो, यानी total cost, total fix cost जो है वो एन यूनिट के लिए आप यूज़ करो या फिर एन माइनस वन यूनिट के लिए, दोनों के लिए क्या रहता है सेम। तो ये आपस में कट गया, तो सिर्फ कौन सी कॉस्ट बची, T V C N minus T V C N minus one. यानी मार्जिनल कॉस्ट में सिर्फ कौन सी कॉस्ट इंक्लूड है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट है। क्वेश्चन आ जाता है कि टोटल फिक्स कॉस्ट जो है वो कैसे बनता है। तो टोटल फिक्स कॉस्ट कैसे बनता है, ये बनता है horizontal and parallel to X axis. क्यों? क्योंकि ये कॉस्ट आउटपुट के चेंज होने से चेंज नहीं होती है। जैसे आपने मशीनें खरीद ली तो ये सारी कॉस्ट क्या कहलाएगी, फिक्स कॉस्ट। क्वेश्चन आ जाता है कि शॉर्ट रन के अंदर कौन कौन सी कॉस्ट इंकर्ड करती है फर्म। तो शॉर्ट रन के अंदर जो खर्चे किए जाते हैं वो क्या होते हैं, शॉर्ट रन के अंदर जो खर्चे होते हैं वो कैसे होते हैं, बेसिकली फिक्स कॉस्ट पे भी होते हैं, वेरिएबल कॉस्ट पे भी होते हैं। बट आप जानते हैं लॉन्ग रन के अंदर सारे फैक्टर वेरिएबल हो जाते हैं, तो सारी की सारी कॉस्ट क्या हो जाती है, वेरिएबल हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six. Question number six पूछता है कि एक मोनोपोलिस्ट क्या कंट्रोल कर सकता है। तो एक मोनोपोलिस्ट कौन है, मोनोपोलिस्ट कौन है, जो मोनोपोली मार्केट में है, सिंगल सेलर है, जिसके पास पूरी मार्केट है। तो एक मोनोपोलिस्ट देखो या तो प्राइस को कंट्रोल कर सकता है या तो वो प्रोडक्शन को कंट्रोल कर सकता है। बेसिकली अगर एक मोनोपोलिस्ट चाहता है ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी को बेचना तो वो सिर्फ तभी बेच सकता है जब वो प्राइस को क्या करे, कम। आप जानते हैं मोनोपोलिस्ट के पास पावर है कि वो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कर सकता है, ज़्यादा प्राइस चार्ज कर सकता है। लेकिन अगर वो चाहता है कि वो मार्केट में ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी बेचे तो वो सिर्फ और सिर्फ कम प्राइस करके ही बेच सकता है। तो मोनोपोलिस्ट या तो प्रोडक्शन को कंट्रोल कर सकता है या तो प्राइस को कंट्रोल कर सकता है। क्वेश्चन आ जाता है कि मोनोपोलिस्ट के लिए जो डिमांड कर्व होता है वो कैसे बनता है। तो उसके लिए डिमांड कैसे बनता है, रिलेटिवली इनइलास्टिक। क्वेश्चन आ जाता है उसकी इलास्टिसिटी क्या होती है, एक से कम होती है, ठीक है, क्योंकि कंज्यूमर उसको आसानी से छोड़ नहीं सकते हैं। यानी अगर वो ज़्यादा प्राइस में चेंज भी कर देते हैं तो भी कंज्यूमर अपने डिमांड में ज़्यादा चेंज नहीं कर पाते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number seven. Question number seven में कहता है कि अगर एक गिवन आप सारे फैक्टर्स को, लेबर, कैपिटल, अगर आप सभी फैक्टर्स को एक गिवन प्रपोर्शन में बढ़ाते हो और आउटपुट भी उतने ही प्रपोर्शन में बढ़ता है। सपोज अगर आपने इनपुट को यानी फैक्टर्स को ट्वेंटी परसेंट से बढ़ाया और आपके आउटपुट भी ट्वेंटी परसेंट से बढ़कर आ जाते हैं तो वो रिटर्न्स टू स्केल क्या कहलाएगा, तो ऑब्वियसली वो कहलाएगा constant return to scale. Constant returns to scale यानी जितने प्रपोर्शन से इनपुट बढ़ाए गए अगर उतने ही प्रपोर्शन से आउटपुट बढ़ाते हैं तो उसको बोलते हैं कांस्टेंट रिटर्न्स टू स्केल।
क्वेश्चन आ जाता है कई बार कि सपोज अगर इनपुट ट्वेंटी परसेंट से बढ़ाए हैं और आपको आउटपुट फोर्टी से पर मिल गया, फोर्टी परसेंट से ज़्यादा मिल गया, तो ऑब्वियसली कैसा कहलाएगा, वो कहलाएगा इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल। अब क्वेश्चन आ जाता है कि अगर इनपुट आपने ट्वेंटी परसेंट से बढ़ाया लेकिन आउटपुट सिर्फ टेन परसेंट से मिला, आपने इनपुट ट्वेंटी परसेंट बढ़ा दिए लेकिन आउटपुट आपको सिर्फ टेन परसेंट से बढ़कर मिला, तो कहलाएगा डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल। तो ऑप्शन नंबर वन देखिए, क्या इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल हो सकता है? नहीं। क्या वेरिएबल रिटर्न्स टू स्केल हो सकता है? नहीं। क्या डिक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल हो सकता है? नहीं। तो बचा कौन सा? ऑप्शन नंबर फोर, यानी लीनियर होमोजेनस प्रोडक्शन फंक्शन। अब देखो इसको लीनियर होमोजेनस प्रोडक्शन फंक्शन क्यों बोला गया, समझते हैं ज़रा। आप ध्यान करिए Cobb Cobb Douglas production function. Cobb Douglas production function क्या होता है? Q is equals to A into L, L की पावर अल्फा, के, के की पावर बीटा। तो क्यू क्या बताता है? टोटल आउटपुट। ए बताता है यहाँ पर टेक्नोलॉजी, एल बताता है लेबर, अल्फा बताता है proportion of labour used in the production, K is the capital and beta बताता है proportion of capital used in production function. तो बेसिकली आपने पढ़ा था कॉब डगलस प्रोडक्शन फंक्शन के अंदर जो हम लेबर और कैपिटल का प्रपोर्शन यूज़ करते हैं, यानी अल्फा प्लस बीटा जो होता है वो हमेशा उसका सम किसके बराबर होता है? वन के बराबर होता है in case of Cobb Douglas production function. तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो प्रोडक्शन फंक्शन कैसा है, लीनियर है। लीनियर मतलब इसकी वैल्यू क्या है? वन है और होमोजिनस है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या हो गया? Option number four. But the next question, question number eight. Question number eight में कहता है कि अगर परफेक्ट कॉम्पिटिशन मार्केट है, कहता है कि perfect competition market short run के अंदर एवरेज कॉस्ट कवर नहीं कर पाती है, तो वही फर्म लॉन्ग रन में तब तक ही वो काम करेगी, यानी वो लॉन्ग रन में तभी तक रहेगी अगर जब तक वो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को कवर कर पा रही है। बेसिकली अगर वो शॉर्ट रन में काम करना शुरू करते हो, शॉर्ट रन में वो एवरेज कॉस्ट कवर नहीं कर पा रही है, तो सेम फर्म लॉन्ग रन में वो तभी तक एग्जिस्ट करेगी, तभी तक काम करेगी जब तक वो अपनी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को कवर कर पा रही है, यानी पर यूनिट वेरिएबल पे जो खर्चा पड़ रहा है उसको कवर कर पा रही है तब तक वो प्रोडक्शन करेगी। अगर वो नहीं कवर कर पा रही है तो वो मार्केट को छोड़ के चली जाएगी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number nine. Question number nine में कहता है किसी भी मोनोपोलिस्ट के लिए दो मार्केट में प्राइस डिस्क्रिमिनेट करना पॉसिबल। बेसिकली वो कह रहा है कि मोनोपोलिस्ट जो है वो दो अलग अलग मार्केट में प्राइस डिस्क्रिमिनेशन करना उसके लिए प्रॉफिटेबल नहीं है अगर दोनों मार्केट में इलास्टिसिटी कैसी है। सपोज मार्केट ए है और मार्केट बी है, अगर इस दोनों ही मार्केट में जो मोनोपोलिस्ट है, अगर दोनों मार्केट के अंदर जो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है वो सेम है, सेम का मतलब है कि जितने प्राइस इस दोनों मार्केट में चार्ज किएँगे उतने प्राइस पे ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर जो है वो लूज़ कर जाएंगे। बेसिकली अगर दोनों मार्केट में इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड सेम है तो ऑब्वियसली इस केस में वो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर पाएगा। बेसिकली मोनोपोलिस्ट प्राइस डिस्क्रिमिनेशन तभी कर सकता है जब मार्केट डिफरेंट बहुत दूरी पर लोकेटेड हो और साथ में दोनों मार्केट के अंदर इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड क्या हो, डिफरेंट है। क्वेश्चन आ जाता है कि सपोज ए मार्केट के अंदर जो प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वो ज़्यादा है जबकि बी मार्केट में कम है, तो मोनोपोलिस्ट कैसा प्राइस चार्ज करेगा? तो देखिए ए मार्केट में इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड ज़्यादा है, यानी कंज्यूमर उस प्रोडक्ट को छोड़ सकता है, तो इस केस में मोनोपोलिस्ट जो है वो यहाँ पर लोअर प्राइस चार्ज करेगा। बट इस मार्केट में इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कम है, यानी कंज्यूमर जो है वो इतनी आसानी से नहीं छोड़ सकता, तो ऐसे में उसके लिए यहाँ पर ज़्यादा प्राइस चार्ज करना प्रॉफिटेबल रहेगा, तो वो यहाँ पर ज़्यादा प्राइस चार्ज करेगा। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आपसे बहुत बार पूछा जाता है, तो उसको अच्छे से करिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन में कहता है इम्परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के अंदर सेलिंग कॉस्ट के कॉन्सेप्ट को किसने इंट्रोड्यूस किया था? यानी इम्परफेक्ट कंपटीशन मार्केट जब थ्योरी आई थी उसके अंदर सेलिंग कॉस्ट की बात किसने करी थी? तो इसकी बात करी थी, करेक्ट आंसर हो गया option number B, Edward Chamberlin. सबसे सेलिंग कॉस्ट होती क्या है? सेलिंग कॉस्ट का मतलब होता है बेसिकली सेल्स को बढ़ाने के लिए जो खर्चे किए जाते हैं, यानी सेलिंग को बढ़ाने के लिए जो खर्चे किए जाते हैं, यानी वो पैसे इसलिए खर्च किए जा रहे हैं ताकि उन उनके प्रोडक्ट्स ज़्यादा बिके, उनके प्रोडक्ट्स की ज़्यादा डिमांड क्रिएट हो। जैसे एडवर्टाइजमेंट पे खर्चा करना, मार्केटिंग पे खर्च करना, कंज्यूमर्स को फ्री ऑफर्स प्रोवाइड करना, ये फर्म इसलिए करती है ताकि उनके कस्टमर्स बढ़े, ताकि उनके प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा बढ़े, उनकी सेल्स ज़्यादा बढ़े। ठीक है, तो अब देखिए क्वेश्चन आ जाता है कि परफेक्ट कॉम्पिटिशन मार्केट में सेलिंग कॉस्ट क्या होती है? देखिए परफेक्ट कंपटीशन मार्केट है, पूरी मार्केट में प्रोडक्ट सेम है, क्या सेलिंग कॉस्ट करने की ज़रूरत है? नहीं है। तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में कोई सेलिंग कॉस्ट नहीं होती। क्या मोनोपोली मार्केट में ज़रूरत है? नहीं। मोनोपोली में अकेला बंदा है, अकेला सेलर, उसको ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, अब बची कौन सी? मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन मार्केट, वहाँ पे डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट होते हैं, वहाँ पे प्राइस डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, बेसिकली वहाँ पे सेलिंग कॉस्ट की जाती है। ठीक है, एंड लास्ट जो आपका बचा ओलिगोपोली मार्केट, ओलिगोपोली मार्केट में जो प्रोडक्ट होते हैं वो होमोजेनस और हेट्रोजेनस होते हैं, वहाँ पर भी की जाती है। तो इस सेलिंग कॉस्ट के कॉन्सेप्ट को शुरू किया था एडवर्ड चैम्बरलिन ने, और इस ये सेलिंग कॉस्ट की बात की थी उन्होंने इम्परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में। और आपको याद रखना है इम्परफेक्ट में भी सिर्फ किस पे होती है? मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में होती है बिकॉज ऑफ डिफरेंशिएटेड प्रोडक्ट, और सिर्फ और सिर्फ ओलिगोपोली मार्केट में होती है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, तो इसलिए इनको अच्छे से करिएगा। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। So do like, share and subscribe my channel and also press the bell icon button to get the notification of all my upcoming videos. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।